हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज हम देखते हैं किस तरह से अगर हमें stack को इम्प्लीमेंट करना हो तो linked list का यूज करके हम किस तरह से इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले चलिए हम उसमें इंसर्शन या डिलीशन किस तरह से परफॉर्म करेंगे वो हम देखते हैं। तो अगर मान लीजिए मुझे किसी भी नोड को इंसर्ट करना है तो समहाउ मैं कुछ कोडिंग कर लूँगा। मान लीजिए मुझे नोड मिल गया, ठीक है, मान लीजिए मुझे कोई नोड मिल गया है और मान लीजिए कि वो नोड ये है, राइट। ओके, मैं इसको हटा दे रहा हूँ यहाँ से। मैं क्या करता हूँ, ओके, मैं इसको रखे रहने देता हूँ, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। और मैं क्या करता हूँ कि थोड़ी देर के लिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ओके, और मैं इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और मैं इसका नाम यहाँ से चेंज कर दे रहा हूँ, मैं इसको कट कर दूँगा यहाँ से और इसका नाम लेट से मैं रख ले रहा हूँ पी, ओके। तो जो ये नोड हमने पी बनाया है, देखिए नोड ये है, इस नोड का एड्रेस कहाँ है, पी में है, ओके। तो अब मान लीजिए कि इस नोड को जिसको पी पॉइंट कर रहा है, इस नोड को हमें इंसर्ट करना है, तो हमें लास्ट में इंसर्ट करना है। अब जब मैं नोड को इंसर्ट करने की बात करता हूँ तो वहाँ पर देखिए दो सिचुएशन आती है कि हमारी list में पहले से ही कुछ नोड हो, list हम यहाँ नहीं बोलेंगे, हम stack बोलेंगे, ठीक है। हम हो सकता है कि हमारी stack में पहले से ही कुछ नोड हो, तो हमें क्या करना पड़ेगा, लास्ट वाले नोड तक जाना पड़ेगा, है ना। क्योंकि नोड को इंसर्ट करने से मतलब लास्ट में क्या है, देखिए, ओके, मैं क्या करता हूँ, मुझे इस नोड को क्या करना है, इंसर्ट करना है, ठीक। मैं यहाँ पर आ गया। अब पहला केस मैं सोचता हूँ कि मान लीजिए हमारे stack में पहले से ही कुछ नोड हैं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इस stack के पहले लास्ट वाले नोड तक पहुंचना पड़ेगा। और अब अगर इसके आगे, इस लास्ट वाले नोड के आगे मुझे किसी भी एलिमेंट को इंसर्ट करना है तो इसके नेक्स्ट में मुझे इस वाले नोड का एड्रेस रख देना है। बस हमारा काम हो गया। और जब हम नोड क्रिएट करेंगे ना, देखिए हमारे लास्ट वाले नोड के नेक्स्ट में क्या होता है, नल होता है। तो जब मैं नोड को क्रिएट करूंगा ना, तभी मैं उसके नेक्स्ट में नल रख दूंगा। तो जब भी हम नोड क्रिएट करा करेंगे इंसर्ट करने के लिए लास्ट में, तो उसके नेक्स्ट में ऑटोमेटिक नल ही होगा, क्योंकि हमें पता है ना कि ये जो नोड मैं इंसर्ट करने वाला हूँ ये एज अ लास्ट नोड ही इंसर्ट होगा। तो उसके नेक्स्ट में हमने नल रख लिया, है ना। तो लास्ट में नोड को इंसर्ट करने का मतलब क्या है कि अगर मुझे इस लास्ट वाले नोड का एड्रेस मिल गया तो उसके नेक्स्ट को मैं एक्सेस कर लूँगा और उसके नेक्स्ट में मुझे इस वाले नोड का एड्रेस यानी कि पी को रख देना है, हमारा इंसर्शन हो जाएगा।
है ना। अब मान लीजिए मुझे क्या करना है कि अगर मुझे इस नोड को इंसर्ट करना है और हमारा stack जो है वो इम्पटी है, देखिए stack में कुछ नोड हो सकते हैं तब किस तरह से इंसर्शन होगा, या stack हमारा इम्पटी है तब किस तरह से इंसर्शन होगा, दो ही केस हैं। तो अगर हमारी stack में कुछ नोड है उनमें किस तरह से इंसर्शन करना है वो हमने बता दिया आपको। अब मान लीजिए कि अगर हमारा stack इम्पटी है, है ही नहीं है, तो उसमें अगर हमें नोड को इंसर्ट करना है तो ये जो नोड मैं इंसर्ट करूँगा वो पहला नोड होगा। तो सिंपली मुझे क्या करना है, इस stack में इस पहले वाले नोड का एड्रेस रख देना है। इस पहले इस नोड का एड्रेस कहाँ है, पी में है, तो सिंपली मुझे stack में पी को रख देना है। और अगर मैंने stack में पी को रख दिया तो stack हमारा इस नोड को पॉइंट करने लगेगा। और अगर हमारा stack इस नोड को पॉइंट करने लगा तो stack में फिर नल नहीं रहेगा। इस नोड का एड्रेस क्या है, इस नोड का एड्रेस है वन थाउजेंड, तो stack में क्या चला जाएगा, वन थाउजेंड चला जाएगा। तो इस तरह से हमने एक नोड यहाँ पर ऐड कर लिया है, है ना। तो ये हो गई देखिए दोस्तों इंसर्शन की बात, ठीक। ये हो गया क्या, इंसर्शन की बात। अब मैं बात करता हूँ डिलीट करने की, ठीक। तो डिलीट करने के लिए तो मुझे नोड चाहिए नहीं, तो मैं इसको हटा दे रहा हूँ यहाँ से, ठीक। अब मुझे अगर डिलीट करना है तो मेरे पास ना तीन चॉइस हो सकती है। तीन कौन कौन सी, कि अगर हमारा stack में नोड ही नहीं है, stack इम्पटी है, तब तो हम डिलीट कर ही नहीं सकते। तो सिंपली मैं मैसेज पिन कर दूंगा कि भाई डिलीट कर ही नहीं सकते, डिलीशन पॉसिबल ही नहीं है, ठीक। दूसरा केस ये हो सकता है कि अगर हमारी stack में एक ही नोड हो, और अगर एक ही नोड है, ये वाला केस है, तो वही हमारा लास्ट नोड होगा, तो उसी को तो मुझे डिलीट करना पड़ेगा ना। तो अगर मुझे इसी को डिलीट करना है तो इसको डिलीट करने से मतलब क्या हुआ कि हमें stack में नल कर देना है और इसकी मेमोरी को हमें रिलीज कर देना है, है ना। और इसकी मेमोरी को हम रिलीज किस तरह से करेंगे, मैं फ्री फंक्शन को कॉल करूंगा और फ्री फंक्शन में हम वो एड्रेस पास करते हैं जिसकी मेमोरी हमें रिलीज करनी होती है। इस नोड का, इस नोड का एड्रेस क्या है, वन थाउजेंड। वन थाउजेंड कहाँ है, stack में है, तो मैं यहाँ से पास कर दूंगा stack, सॉरी मैं इस फंक्शन में क्या पास करूंगा, stack पास कर दूंगा। तो इस तरह से ये मेमोरी रिलीज हो जाएगी और फिर मैं क्या करूंगा, मैं stack में नल कर दूंगा, ठीक। आपको समझ में आया? बिल्कुल समझ में आना चाहिए, ठीक। तो इस तरह से अगर हमारे stack में एक ही नोड है तो हम ये दो लाइन कोड लिखेंगे, राइट, ये दोनों लाइन कोड लिखेंगे, हमारा डिलीशन हो जाएगा। अच्छा, अब चलिए, अब मान लीजिए हमारी stack में, हमारी stack में हम list नहीं बोलेंगे, stack बोलेंगे, ओके। अगर मैं कहीं से गलती से list बोल दे रहा हूँ तो ज़्यादा माइंड आप मत करना। अगर हमारी stack में बहुत सारे नोड हैं तो हमें इस लास्ट नोड को क्या करना है, डिलीट करना है। और अगर हमें लास्ट नोड को डिलीट करना है, इसका मतलब क्या है कि जो सेकंड लास्ट वाला नोड है, ये वाला नोड है, जो सेकंड लास्ट नोड है यानी कि ये वाला नोड है, इसके नेक्स्ट में हमें नल करना पड़ेगा। यहाँ पर, यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर तो हमें नल करना पड़ेगा, इस तरह से नल करना पड़ेगा। और इसमें अगर हमने नल कर दिया तो मतलब कि ये नोड हमारी list से डिलीट हो गया और इसकी मेमोरी को हम कर देंगे रिलीज। तो यहाँ पर जो हमारा टारगेट है ना, यहाँ पर हमारा टारगेट क्या है कि सेकेंड लास्ट वाले नोड का एड्रेस प्राप्त करना। अगर मुझे सेकेंड लास्ट वाले नोड का एड्रेस मिल गया तो उसके नेक्स्ट को मैं एक्सेस करके उसमें नल कर दूंगा और इसकी मेमोरी को मैं रिलीज कर दूंगा। तो मान लीजिए, मान लीजिए कि मेरे पास एक वेरिएबल है, अरे यार यहाँ पर बहुत सारे बर्ड हैं जो हल्ला मचा रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए ये हमारे पास एक वेरिएबल है, लेट से मैं इस वेरिएबल का नाम रख ले रहा हूँ टेम्प, ठीक। किसी तरह से हमने प्रोग्रामिंग किया होगा, टेम्प में हमें इस वाले नोड का एड्रेस मिल गया, यानी कि टेम्प में क्या है, फोर थाउजेंड है, ठीक है। अब जैसे ही मुझे सेकंड लास्ट नोड का एड्रेस मिल गया तो सबसे पहले मुझे देखिए इस वाले नोड की मेमोरी को आप रिलीज करेंगे, क्योंकि इस वाले नोड का एड्रेस कहाँ पर है, इस नेक्स्ट में है। और अगर इसमें पहले आपने नल कर दिया, देखिए अगर आपने क्या किया, टेम्प के नेक्स्ट में नल कर दिया, तो आपको इस वाले नोड का एड्रेस कैसे मिलेगा, है ना, क्योंकि इसके नेक्स्ट में तो इस वाले नोड का एड्रेस था और आपने उसमें नल कर दिया, तो इसका नोड का एड्रेस कहाँ मिलेगा। इसलिए पहले आप फ्री करोगे आगे वाले नोड को, राइट। और फ्री करने के लिए इस वाले नोड का एड्रेस, इस वाले नोड का एड्रेस कहाँ है, नेक्स्ट में है। इस नेक्स्ट को हम कैसे एक्सेस करेंगे, अगर मुझे इस नेक्स्ट को एक्सेस करना है तो मुझे इस वाले नोड का एड्रेस चाहिए। इस वाले नोड का एड्रेस कहाँ है, टेम्प में है, तो टेम्प एरो नेक्स्ट, ठीक। तो इस तरह से हम दो काम करेंगे। तो इस तरह से मुझे दोस्तों इंसर्शन और डिलीशन परफॉर्म करना है। अगले, अपने अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से हम इंसर्शन डिलीट परफॉर्म ऑपरेशन कर सकते हैं। कि आपको ये इंट्रोडक्टरी, अ, वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you so much, bye bye.